Hello students, welcome back. Today we are going to start chapter 9 NCERT 12th Geography. Chapter name is International Trade. कल हमने किया था बेटा कम्युनिकेशन एंड ट्रांसपोर्ट, तो उसमें हमने किया था जो वर्ल्ड की कम्युनिकेशन सर्विसेज थी उनको डिस्कस किया था, उसके साथ साथ ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम। आज हम करने वाले international trade. What is international trade? Exchange of goods and services. देखो ये हम कर चुके हैं बेटा, exchange of good and services is called trade. लेकिन exchange of good and services among other countries across national boundary, mean अपनी जो कंट्री है उसकी जो बाउंड्रीज है उनके अक्रॉस थिंग्स का एक्सचेंज क्या कहलाता है, international trade. अब जो लास्ट वीडियो लेक्चर था उसमें क्या था बेटा, what is trade? Trade is exchange of goods, commodity and services, okay, from one to another place. वो तो क्या था, ओनली ट्रेड था। लेकिन यहाँ बात हो रही बेटा international trade. नेशनल ट्रेड की बात करेंगे तो नेशनल ट्रेड में क्या आएगा, बिटवीन नेशनल बाउंड्रीज, ओके। और ये क्या है, ये जो अदर कंट्रीज हैं उनकी बाउंड्रीज के अक्रॉस क्या है, exchange of good and services is called international trade. अगर हम ट्रेड की बात करें तो हमें ट्रेड की नीड क्यों है, international trade की नीड क्यों है? हमें अपने कंट्री के प्रोस्पेक्टिव से पढ़ा था बेटा कि लोगों की नीड्स को पूरा करने के लिए हमें ट्रेड की नीड है। अब international trade की नीड क्यों है? सिंपल सा है बेटा, कोई भी कंट्री है या कोई भी है वो अपने आप में सफिशिएंट नहीं है, उसे क्या है, दूसरी थिंग्स की नीड होती ही होती है। उसके साथ साथ ना बेटा जो हमारी अर्थ है ना, ये हर जगह से एक जैसी नहीं है। तो हर जगह से एक जैसी नहीं है तो इसमें क्या है, अलग अलग जो ज्योग्राफिकल स्ट्रक्चर है। तो इन ज्योग्राफिकल स्ट्रक्चर के कारण क्या होता है, कुछ जगह ऐसी हैं जैसे कि इक्वेटर के आसपास के एरियाज, ये क्या है, वेरी हॉट एरियाज है। तो जहाँ, और ये जो पोलार रीजन है ये क्या है, बहुत ज़्यादा कोल्ड है, बीच के मॉडरेट रीजन है। तो मीन्स जो यहाँ के, यहाँ पर जो थिंग्स मिलेंगी वो कहाँ नहीं मिलेंगी, ऊपर की जगहों पे नहीं मिलेंगी, और बीच वाली में मिलेंगी वो यहाँ नहीं मिलेंगी। मीन्स क्या है, हर जगह थिंग्स क्या है, अलग अलग हैं। तो अब क्या है, जो कंट्रीज हैं उनको थी, सभी थिंग्स की नीड होती है। तो क्या करते हैं, जैसे कि अगर हम बात करें कुछ मिनरल्स ऐसे हैं जो क्या है इक्वेटर के आसपास के एरियाज में ज़्यादा अच्छे मिलते हैं, लेकिन क्या है ऊपर के एरियाज में कम मिलते हैं। क्यों? उसके लिए क्या है, हमारा जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर ऐसा है। तो उस जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर के कारण क्या होता है, हमें international trade की नीड होती है। मीन्स जो थिंग्स यहाँ अच्छी मिलती हैं, बेस्ट क्वालिटी की मिलती है, उनको इन थिंग्स में एक्सचेंज करना, सॉरी इन एरियाज में एक्सचेंज करना, जो यहाँ मिलती है उनको यहाँ एक्सचेंज कर सकते हैं। मीन्स कहीं भी ऊपर नीचे कहीं भी एक्सचेंज हो सकता है। और जो एक कंट्री से दूसरी कंट्री में थिंग्स का एक्सचेंज हो रहा है वही international trade है, और उसी के लिए हमें नीड होती है। और उसके साथ साथ एक और रीजन है बेटा कि हमें नीड क्यों है।
जो मिनरल्स हैं ना, हम जानते हैं, हम मोस्ट ऑफ मिनरल्स क्या हैं, अर्थ के नीचे पाए जाते हैं, ओके, अर्थ की लेयर्स में पाए जाते हैं। तो वो अर्थ की लेयर्स में जो भी मिनरल्स मिलते हैं ना बेटा, वो ऐसे ही नहीं है, वो एक लाखों सालों की प्रोसेस से बने हैं। फॉर एग्जाम्पल कोल है, अगर हम कोल की बात करें तो पूरे वर्ल्ड में फो, फोर वेराइटीज होती हैं कोल की। जो बेस्ट क्वालिटी है वो एंथ्रासाइट, तो जो बेस्ट क्वालिटी कोल है वो इंडिया में नहीं मिलता है, ओके। इंडिया में क्या इन्फीरियर टाइप का कोल मिलता है। और हम जानते हैं कि हमारी कंट्री एक डेवलपिंग कंट्री है, इतनी सारी इंडस्ट्रीज डेवलप हो रही हैं, तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा कोल की नीड होती है, और कोल भी वो बेस्ट क्वालिटी का कोल जिससे ज़्यादा से ज़्यादा एनर्जी प्रोड्यूस हो सके। तो इसलिए हम क्या करते हैं, बाहर की कंट्रीज से कोल मंगवाते हैं। तो इसीलिए क्या है, कुछ जो मिनरल्स जिस एरिया में नहीं मिलते उन एरियाज से दूसरी एरियाज में एक्सचेंज करते हैं। अगर हम ट्रेड की बात करें तो अगर जब एंशिएंट टाइम था तब बार्टर सिस्टम होता था। What is barter system? Mean exchange of skills in, in change of food. Means पहले क्या होता था, बार्टर सिस्टम में होता था बेटा, जो भी मनी था वो इंट्रोड्यूस नहीं था, मीन्स पैसा नहीं होता था कि कोई एक पर्सन होता था उसके पास स्किल होती थी, दूसरे के पास क्या होता था, फूड होता था। जैसे कि जो भी फार्मर वगैरह थे वो कहते थे अपने खेतों में ग्रेन्स वगैरह ग्रो करते थे। कुछ ऐसे होते थे जिनके पास अपने जो फील्ड वगैरह नहीं होते थे तो क्या करते थे, उनके पास स्किल होती थी तो अपनी स्किल के बदले में इनसे फूड लेते थे, ओके। इस तरह क्या था, ये बार्टर सिस्टम था। मीन्स क्या है, फूड के एक्सचेंज में अपनी स्किल्स प्रोवाइड करवाना। लेकिन इन दोनों का क्या है, इन दोनों का इक्वल नहीं होता था। फूड तो एक इंसान कहीं से भी ले सकता है, लेकिन स्किल क्या है, स्पेसिफिक लोगों के पास होती है। और फूड क्या है, फूड तो वो कहीं से भी कभी भी ले सकता है, लेकिन स्किल की जब भी नीड हो तो ज़रूरी नहीं है कि वो उसी टाइम प्रोवाइड करवा पाए, उस, उसको कहीं और भी प्रोवाइड करवानी हो सकती है। इस तरह क्या है, ये जो इस टाइप का बार्टर सिस्टम था ये क्या था, ये मीन्स प्रॉपर नहीं था। उसके बाद क्या है, मनी इंट्रोड्यूस होता है। मनी इंट्रोड्यूस होने से पहले जो ट्रेड होता, जैसे हम बात करें जो इंडस वैली सिविलाइजेशन है, तो उस टाइम पे जो ट्रेड होता था ना बेटा, उस टाइम पे जो सील्स होती थी या फिर जो एलिफेंट टीथ होते थे, उनके बदले में जो भी ट्रेड किया जाता था वो बार्टर सिस्टम के अंडर ही आता था। बेसिक एंड फैक्टर्स मीन्स कौन कौन से फैक्टर हैं और जिनसे क्या होता है, international trade होता है। तो first is difference in natural resources, वही बात है, कुछ कंट्रीज ऐसी हैं जहाँ पर रिसोर्सेज एक्सेसिबल अवेलेबल है, मीन्स बहुत ज़्यादा अमाउंट में अवेलेबल, लेकिन कुछ कंट्रीज क्या है ऐसे भी हैं जहाँ बिल्कुल नेचुरल रिसोर्सेज नहीं मिलते हैं या फिर बहुत कम मिलते हैं, या फिर ऐसा भी नहीं है कि जैसे कुछ स्पेसिफिक एरियाज है बेटा, जैसे कि इंडिया में बात करते हैं हम झारिया, रानीगंज, ये क्या है, ये कोल के लिए फेमस है, ओके। लेकिन हम अगर बात करें इंडिया में ही तो जो साउदर्न पार्ट है वहाँ पर तो कोई कोल नहीं होता है। तो इसका कारण क्या है, उसका रीजन है नेचुरल रिसोर्सेज में डिफरेंसेज होना। मीन्स क्या है, जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं वो किसी भी एक कंट्री में इक्वली अवेलेबल नहीं है। ज़रूरी नहीं है कि वो अगर इस पार्ट में है तो इस पार्ट में भी हो, नहीं, बिल्कुल नहीं हो सकता। हो सकता है इन्हीं पार्ट्स में हो, और उसका रीजन क्या हो सकता है, वहाँ की जो भी कंडीशंस या फिर एरिया है, जो भी उसकी लोकेशन है वो इस टाइप की हो कि वहाँ पर उसको रिसोर्सेज बूस्ट होने में क्या मिला हो, डेवलपमेंट मिली हो, ओके। मीन्स वहाँ पर रिसोर्सेज अच्छे से बूस्ट हुए हों, वो रीजन हो सकता है। उसके साथ साथ मिनरल्स, मिनरल्स को हम डिस्कस कर चुके हैं बेटा। मिनरल्स क्या है, मिनरल्स भी हर जगह एक जैसे नहीं बनते हैं, वो क्या है, वो एरिया के ऊपर डिपेंड होते हैं कि किन एरियाज में अच्छे से डेवलप हुए हैं या बिल्कुल नहीं हुए हैं। उसके बाद सेकेंड टाइप आती है पॉपुलेशन फैक्टर। पॉपुलेशन फैक्टर भी एक मेन फैक्टर है बेटा, जो क्या है ट्रेड में रोल करता है। हमें ट्रेड की नीड दूसरे कंट्रीज के साथ क्यों होती है, अगर साइज ऑफ पॉपुलेशन क्या है हाई हो, अगर साइज ऑफ पॉपुलेशन हाई मिलेगा आपको तो मीन्स क्या है, एक कंट्री उस, उसकी पॉपुलेशन की नीड्स को पूरा नहीं कर पाएगी, उसको कहीं ना कहीं बाहर से थिंग्स को मंगवाना ही पड़ेगा। इसलिए अगर पॉपुलेशन का साइज लार्ज है, जैसे कि हम अगर बात करें एशिया, तो एशिया बहुत बड़ी मार्केट है एशिया की, तो यहाँ पर ट्रेड क्या है बहुत बड़े लेवल पर होता है, क्योंकि यहाँ क्या है साइज भी बड़ा है और उसके साथ साथ पॉपुलेशन भी ज़्यादा है। उसके बाद आता है कल्चरल फैक्टर। कल्चर फैक्टर भी बहुत ज़्यादा डिपेंड होते हैं। कल्चरल फैक्टर में क्या होता है बेटा, जैसे कि कुछ एरियाज की स्पेसिफिक जगह के लिए फेमस होते हैं, जैसे कि हम बात करें ईरान, तो ईरान है जो बेस्ट क्वालिटी कारपेट होते हैं उनके लिए फेमस है। उसके साथ साथ हम नॉर्थ अफ्रीका बात करें तो ये क्या है लेदर वर्क के लिए फेमस है। तो ये दोनों इस टाइप के बहुत सारी ऐसी जगह हैं जो अपने कल्चरल वर्क के लिए मीन्स जो सदियों से चलता आ रहा है उस वर्क के लिए फेमस हैं। तो वो भी इस चीज़ में पॉपुलेशन फैक्टर में मैटर करता है। मीन्स या तो साइज का पॉपुलेशन का साइज बहुत बड़ा हो या फिर क्या है वहाँ का कल्चर वर्क जो बहुत सारे कल्चर्स करते आ रहे हैं और फेमस हो, इसलिए भी क्या है। अब देखो बेटा ईरान है सदियों बहुत सालों से कारपेट के लिए फेमस है, ओके। तो कारपेट तो हमारे यहाँ भी बनते हैं, लेकिन वहाँ क्या बेस्ट क्वालिटी कारपेट बनते हैं। अब उनको क्या करना पड़ता है, जब उनकी पॉपुलेशन उनकी डिमांड करती है, पीपल्स उनकी डिमांड करते हैं, तो उनका क्या है इंपोर्ट करना पड़ता है। फॉरेन इन्वेस्टमेंट, उसके साथ साथ जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट होती है चाहे वो कैपिटल के थ्रू हो या टेक्नोलॉजी के थ्रू हो, मीन्स जब फॉरेन से या तो करेंसी आती है या फिर कोई टेक्नोलॉजी आती है, वो उन चीज़ों का एक्सचेंज होता है, तो वो क्या है फॉरेन इन्वेस्टमेंट होती है। और फिर क्या होता है थिंग्स का इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट होता है।
नेक्स्ट आता है ट्रांसपोर्टेशन। ट्रांसपोर्टेशन बेटा ट्रेड में सबसे मस्ट है, सबसे बड़ा फैक्टर ट्रांसपोर्टेशन ही है। अगर किसी कंट्री के ट्रांसपोर्टेशन अच्छे से डेवलप है, मीन्स वहाँ का ट्रांसपोर्ट डेवलप है, तो वहाँ पर क्या है, ट्रेड अच्छे से होगा। अगर वहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम डेवलप नहीं है तो जो भी कंट्री है वो क्या है, बाहर की कंट्रीज को थिंग्स क्या कर पाएगी, एक्सपोर्ट नहीं कर पाएगी, क्योंकि वहाँ का जो ट्रांसपोर्ट है वो थिंग्स को टाइम पे डिलीवर नहीं कर पा रहा है। तो मीन्स क्या है, उसके क्या होगा, करेंसी एक्सचेंज नहीं होगा और उसके डेवलपमेंट में रोल भी नहीं मिलेगा। Stages of economic development, yes of course बेटा, जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट की स्टेजेज हैं ये भी मेन रोल प्ले करती हैं किसी भी कंट्री के ट्रेड में। जैसे कि हम अगर बात करें इंडिया और चाइना की, तो चाइना आज के टाइम में ट्रेड में हमसे बहुत ज़्यादा आगे है। और उसका रीज़न क्या है, उसका रीज़न एक ही है बेटा कि जो इंडिया, जो चाइना में ट्रेड की डेवलपमेंट हुई ना, रिवॉल्यूशन आई, वो हमसे बहुत पहले आई थी और इंडिया में आई कहाँ, एट नाइन्टीज़ में। ओके, तो जब इंडिया में नाइन्टीज़ में आई वो भी क्या थी, हमारी विलिंग से नहीं थी, उसको भी क्या है आईएमएफ ने और इन्होंने क्या किया था, दबाव डाला था, तब आई थी, उसके लिए भी हम विलिंग नहीं थे। मीन्स क्या है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट कितनी हो चुकी है, कंट्री कैसा है, डेवलप्ड कंट्री है या डेवलपिंग कंट्री है, वो थिंग्स भी क्या है किसी भी कंट्री के ट्रेड को में क्या करती है, इफेक्ट करती हैं, मेन रोल करती हैं। अगर कंट्री डेवलप है तो वो क्या करेगा, वो थिंग्स एक्सपोर्ट ज़्यादा कर रहा होगा और इम्पोर्ट कम कर रहा होगा। अगर डेवलपिंग है तो वो क्या करेगा, डेवलपिंग कंट्री इंपोर्ट ज़्यादा करेगा और एक्सपोर्ट कम कर रहा होगा। Is that clear? अब नेक्स्ट आता है history of international trade. Means जो हमारा international trade है वो कैसे डेवलप हुआ है। ऐसा तो नहीं है कि एकदम से हमें ये ट्रेड दूसरी कंट्रीज के साथ होने लग गया, नहीं। अगर हम बात करें ट्रेड की तो एंशियंट टाइम से ही जब जब से सिविलाइजेशन स्टार्ट हुई सिक्स थाउजेंड बीसी से, तब से ही क्या है, तब से ही ट्रेड हो रहा है। वो अलग बात है, पहले बार्टर सिस्टम था, थिंग्स का थिंग्स के बदले में एक्सचेंज होता था या फिर थिंग्स का स्किल के बदले में एक्सचेंज होता था, वो अलग फैक्टर है। अगर हम बात करें तो एंशियंट टाइम में फूड और क्लोथ्स का ज़्यादा ट्रेड होता था। ओके, क्यों? क्योंकि प्रिमिटिव सोसाइटी थी, जो लाइवलीहुड के जो मेन फैक्टर है उन्हीं पे ज़्यादा रोल रहता था, इंडस्ट्रीज वगैरह नहीं थी, तो फूड और क्लोथ्स का ज़्यादा एक्सचेंज होता था। ओके, अब बात आती है सिल्क रूट। सिल्क रूट है, इसका ट्रेड में बहुत रोल है। ये क्या है, कहाँ रोम से चाइना तक जाता है। ओके, और ये क्या है, ये सिक्स थाउजेंड किलोमीटर लॉन्ग है। इसमें क्या है, इसमें पुराने टाइम से ही क्या है, थिंग्स का एक्सचेंज होता है। और सिल्क रूट इसके नेम से ही मेंशन हुआ है, सबसे ज़्यादा इसकी रूट के ऊपर सिल्क का ट्रांसपोर्टेशन होता था। जो बेस्ट क्वालिटी सिल्क था वो कहाँ, रोम से चाइना तक या चाइना से रोम तक पहुँचाया जाता था। यूरोपियन ट्रेड, फिर क्या है, ये तो था सिक्स ये चाइना के टाइम का ट्रेड। अब बात आती है यूरोपियन ट्रेड। यूरोपियंस ने क्या किया, धीरे धीरे बाहर की कंट्रीज को फाइंड आउट किया और दूसरी कंट्रीज को फाइंड आउट करने के बाद उनको क्या है, अपने ट्रेड पर्पज के लिए यूज किया, वहाँ पर अपनी कंपनीज एस्टेब्लिश की। अगर हम ट्वेल्थ और थर्टीन सेंचुरी की बात करते हैं तो उस टाइम पे यूरोपियंस का ट्रेड के ऊपर मोनोपोली थी। मीन्स क्या है, यूरोपियन ही क्या है थिंग्स का एक्सचेंज कर रही थी। उसके बाद आता है slave trade, African natives, means जो अफ्रीकन नेटिव्स होते थे ना, उनको स्लेव बनाकर, दास बनाकर उनका ट्रेड होता था। मीन्स क्या है, ह्यूमंस का एक्सचेंज होता था पैसों के बदले। लोगों को जो अफ्रीकन्स होते थे, जो जिनको हम ब्लैक पीपल्स बोलते हैं, उनको स्लेव दास बनाया जाता था बेटा, और उनका ट्रेड होता था। ओके, उसके बाद आते हैं इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन। इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन 1750 से 1840 तक। तो इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के बाद तो जो ट्रेड है वो क्या हुआ, बहुत अच्छी तरह से बूस्ट हुआ। फिर तो क्या है, सभी इकोनॉमीज में रेस लगनी स्टार्ट हो गई। और उसके बाद आते world war first and world war second countries. First time इन्होंने एट जी गेट, मीन्स जो world war first and world war second था ना, कंट्रीज थी, उन्होंने क्या किया, फर्स्ट टाइम गेट के ऊपर क्या थे, टैक्सेज इम्पोज किए थे। मीन्स क्या है, टैक्सेज देखो एंशिएंट, सॉरी ट्रेड देखो बेटा एंशिएंट टाइम्स से और इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के टाइम। इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के बाद तो ट्रेड की बात करना ही क्या है, क्योंकि क्या था बेटा, जो कंट्री थी वो किसके, सी रूट्स के थ्रू, वाटर ट्रांसपोर्ट के थ्रू और एयर ट्रांसपोर्ट के थ्रू डेवलप हो गई थी, थिंग्स का एक्सचेंज होने लग गया था। मेन यहाँ तक क्या है, ये international trade होता था। अब नेक्स्ट हेडिंग आती है aspects of IT international trade. तो जो international trade था उसके कौन कौन से एस्पेक्ट थे। सबसे फर्स्ट आता है वॉल्यूम ऑफ ट्रेड। मीन्स क्या है, जो, जो भी ट्रेड हो रहा है, जिन भी थिंग्स का एक कंट्री से एक कंट्री से दूसरी कंट्री में एक्सचेंज हो रहा है, तो उस थिंग्स का एक्सचेंज हो रहा है उसकी वैल्यू कितनी है। मीन्स ये नहीं है कि कोई भी एक, एक थिंग है, कोई भी एक मार्कर लगाते हैं, पेन लगाते हैं, तो वो क्या है, एक कंट्री से दूसरी कंट्री में टेन मार्कर्स क्या किए गए, एक्सपोर्ट किए गए। लेकिन क्या है, इनकी वैल्यू कितनी है, मीन्स इनसे बेनिफिट कितना मिला है, वो चीज़ें क्या है, वॉल्यूम ऑफ ट्रेड के अंदर आती है। मीन्स क्या है, value of goods and services कैसे है। उसके बाद आती है कंपोजिशन ऑफ ट्रेड। मीन्स क्या है, जो ट्रेड हो रहा है दूसरी कंट्रीज के साथ वो किन थिंग्स का हो रहा है। मीन्स जो प्राइमरी सेक्टर की जो एक्टिव थिंग्स हैं, एक्टिविटीज हैं, उनका हो रहा है, या मैन्युफैक्चरिंग थिंग्स का हो रहा है, या सर्विसेज का हो रहा है। ओके, मीन्स प्राइमरी में जैसे एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स हैं उनका हो रहा है ज़्यादा, या फिर मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री से बना हुआ गुड्स हैं उनका एक्सचेंज हो रहा है, या फिर सर्विसेज का हो रहा है, वो कंपोजिशन ऑफ ट्रेड के अंडर आता है। और थर्ड आता है डायरेक्शन ऑफ ट्रेड, मीन्स जो ट्रेड हो रहा है दूसरी कंट्री उसकी डायरेक्शन क्या है, मीन्स क्या है, एक्सपोर्ट ज़्यादा हो रहा है या फिर इंपोर्ट, ओके सॉरी इंपोर्ट ज़्यादा हो रहा है, मीन्स क्या है, डायरेक्शन क्या है। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए देखते हैं, इंडिया है, हम जानते हैं, एग्जाम्पल लेते हैं इंडिया। तो इंडिया का जो ट्रेड होता है बेटा, अगर हम बात करें चाइना के साथ, तो हम सिंपल सी थिंग जानते हैं कि जो चाइना के साथ जो ट्रेड होता है वो क्या है, अनफेवरेबल है। मीन्स क्या है, उसकी डायरेक्शन किसकी तरफ है, चाइना की, चाइना की तरफ। क्यों? क्योंकि क्या ज़्यादातर क्या है, चाइना जितना इंडिया को सामान भेजता है, इंडिया उसका कितना बहुत कम ही किसको, चाइना को एक्सपोर्ट कर पाती, जितना चाइना इंडिया को करता है। इसी तरह अगर हम बात करें इंडिया जितना सामान यूएसए को एक्सपोर्ट करती है, उसके बदले में यूएसए इतना इंडिया को नहीं करता है। मीन्स अगर हम बात करें यहाँ पर ट्रेड की, सॉरी हाँ, ट्रेड की डायरेक्शन कि, किसकी तरफ है, चाइना की तरफ, क्योंकि चाइना कितना ज़्यादा सामान इंडिया को प्रोवाइड करवा रहा है। ओके, लेकिन इंडिया चाइना को इतना नहीं करवा पा रहा। मीन्स चाइना की ट्रेड की डायरेक्शन किधर है, इंडिया की तरफ। लेकिन इंडिया की बात करें तो इंडिया के ट्रेड की डायरेक्शन किधर है, यूएसए की तरफ। क्यों? क्योंकि इंडिया यूएसए को ज़्यादा थिंग्स एक्सपोर्ट कर रहा है की बजाय वहाँ से इंपोर्ट करने की। ओके, तो ये क्या है, ये है मीन्स डायरेक्शन किस डायरेक्शन में हो रहा है। ओके, अब बात आती है BOT, balance of trade. Balance of trade क्या होता है, record of goods and services in import and export. Okay, mean import और एक्सपोर्ट में सर्विसेज और थिंग्स का रिकॉर्ड क्या है, बैलेंस ऑफ ट्रेड है। ओके, अगर हम बात करें बोट, तो बोट के अंदर क्या आता है, अगर कोई भी कंट्री, जो बैलेंस ऑफ ट्रेड है ये टू टाइप का होता है बेटा। फर्स्ट क्या होता है, फर्स्ट होता है बेटा पॉजिटिव और सेकंड होता है negative. First type of balance of trade क्या होता है, positive balance of trade, negative balance of trade. उसके बाद आता है फेवरेबल और अनफेवरेबल। वो कैसे होता है, देखो बैलेंस ऑफ ट्रेड कोई भी कंट्री है, अगर हमें कोई भी कंट्री है वो एक्सपोर्ट ज़्यादा कर रही है की बजाय इम्पोर्ट के, तो मीन्स क्या है, एक्सपोर्ट ज़्यादा हो रहा है उस कंट्री का और इम्पोर्ट कम है, तो मीन्स क्या है, ये पॉजिटिव है, क्योंकि हम दूसरी कंट्रीज को ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें भेज रहे हैं लेकिन अपने यहाँ मंगवा इतनी नहीं रहे हैं। इट मीन्स क्या है, हम थिंग्स भेज रहे हैं तो उनसे हमें बेनिफिट भी मिल रहा है, वो क्या है, वो पॉजिटिव और फेवरेबल ट्रेड है। इसी तरह अगर इम्पोर्ट ज़्यादा है, ओके, इम्पोर्ट ज़्यादा है की बजाय एक्सपोर्ट के, तो क्या है, वो नेगेटिव है। मीन्स हम बाहर की कंट्रीज से तो इतना सारा सामान मंगवा रहे हैं, बाहर की कंट्रीज हमसे इतना सारा बेनिफिट कमा रहे हैं, लेकिन हम उनसे नहीं कमा पा रहे, मीन्स क्या है, वो अनफेवरेबल है। ओके, क्लियर। अब नेक्स्ट आती है free trade. Free trade क्या होता है? Free trade को हम इस टर्म से बिल्कुल नहीं लेंगे कि बेटा कि वो क्या है, कोई भी कंट्री दूसरी कंट्रीज के साथ बिल्कुल free trade करती है। मीन्स क्या है, कोई टैरिफ, ड्यूटी और टैक्सेज नहीं लगाई जाती। नहीं, free trade तो कोई भी कंट्री किसी भी कंट्री के साथ बिल्कुल नहीं करती है। ओके, तो टैरिफ और ड्यूटीज कैसे, मीन्स कोई दो कंट्री है, कोई ए कंट्री है और बी कंट्री है, ये दोनों आपस में ट्रेड कर रहे हैं, तो ये क्या है, बी कंट्री ए कंट्री के गुड्स आता है, उसको क्या है, उसके ऊपर बहुत ही कम टैक्सेज लगाए, मीन्स ना के बराबर, तो वो क्या होता है, free trade. ओके, जब दो कंट्रीज आपस में ट्रेड कर रही हैं तो वो कंट्री आपस में क्या है, टैक्सेज ना लगाए, ना के बराबर लगाए, लगाएँ तो घी बेटा, क्योंकि उन्हें क्या है, अपने जो उनके एक्सपेंस होते हैं वो भी निकालने होते हैं। ओके, जो अपने खर्च होते हैं ट्रांसपोर्टेशन में या फिर उनको कंज्यूमिंग सेंटर तक पहुंचाने में, तो वो तो उनको क्या है, निकालने ही पड़ते हैं। तो उसलिए क्या है, टैक्सेस तो ज़रूर लगेंगे लेकिन बहुत कम, मीन्स ना के बराबर, तो वो होता है free trade. और free trade क्या होता है, free trade में टैक्सीज और टैरिफ और ड्यूटीज क्यों लगाना ज़रूरी होता है, क्योंकि दो कंट्रीज हैं तो उनको अपने ट्रेड को कंट्रोल करने के लिए टैक्सीज लगाने होते हैं, और उसके साथ साथ क्या होते हैं, टैक्सीज कम लगाने होते हैं। ओके, अब नेक्स्ट हेडिंग आती है dumping. Dumping क्या होता है बेटा, मीन्स dumping में अगर एग्जांपल देखें तो दो कंट्रीज हैं आपस में ट्रेड कर रही हैं, ए और बी, ये दोनों कंट्रीज कर रही है। ए अपना सामान बी कंट्री में क्या कर रही है, आके बेच रही है। ओके, तो ये यहाँ से जो भी सामान है, फॉर एग्जांपल एक पेन है, वो दस रुपये का लाती है और इस कंट्री में आकर वो पाँच रुपये में बेच रही है। ओके, तो इट मीन्स क्या है, देखो बेटा कोई भी थिंग है वो टेन रुपीज़ की है, टेन रुपीज़ की कब होगी, क्योंकि उसके प्रोडक्शन में भी टाइम लगा होगा, खर्च लगा होगा। ओके, तो टेन रुपये की उसके टेन रुपये की थिंग है, उसको फाइव रुपी में दूसरे कंट्री में आप कर रही है, बेच रही है। मीन्स वो क्या कर रही है दूसरी कंट्री को, दूसरी कंट्री में वहाँ का जो डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग है, मीन्स ऐसा तो नहीं है कि सिर्फ इसी कंट्री में पेन्स का प्रोडक्शन होता है, ये कंट्री अपनी कंट्री में भी तो बना रही होगी, लेकिन इस कंट्री के जो भी पेन्स है उनकी मैन्युफैक्चरिंग को बिल्कुल बंद करने के लिए, उसको डिस्ट्रॉय करने के लिए ये कंट्री क्या करेगी, अपनी दस रुपये की चीज़ को पाँच रुपये में बेचना शुरू कर देगी। ओके, तो इस इट मीन्स क्या है, ये dumping मीन्स यहाँ की जो लोकल मार्केट है, मैन्युफैक्चरिंग, डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग है, उसको बिल्कुल बर्बाद करने की कोशिश की जा रही है। ओके, उसके लिए क्या है, एंटी dumping ड्यूटीज लगाई जाती हैं। ओके, जिसमें क्या है, ये थिंग, ये कोई भी थिंग है, मीन्स ये पेन है, ये पाँच रुपये में ना बेचकर कितने में, नाइन, एट या नाइन तक, ओके, एट या नाइन तक यहाँ इस कंट्री में क्या कर सकती है, सेल आउट कर सकती है। लेकिन ये आधे में, मीन्स जितना उसके प्रोडक्शन में लगा है, जितना भी खर्च, उससे क्या है, उससे ऊपर इसको इस कंट्री में बेचना होगा। और इसके लिए क्या है, एंटी dumping ड्यूटी लगाई जाती है। जब ऐसा कोई कंट्री कर रही होती है तो उसके ऊपर एंटी dumping ड्यूटी लगाई जाती है और उस थिंग्स को क्या है, ज़्यादा बेचने के लिए उसको बोला जाता है और उसके साथ साथ उसके ऊपर कुछ टैक्सेस वगैरह भी लगाए जाते हैं। Is that clear? अब नेक्स्ट हेडिंग आती है बेटा WTO। WTO की फुल फॉर्म क्या होती है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। जो वर्ल्ड में ट्रेड हो रहा होता है उसकी ऑर्गेनाइजेशन। तो जो ये वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन है ना, ये बेटा 1995 में आई थी, लेकिन इससे पहले ये ऑर्गेनाइजेशन 1948 में फॉर्म हो चुकी थी WTO, लेकिन इसका नेम क्या था, GATT. Okay, general agreement for tariff and trade. Okay, general agreement for tariff and trade 1948 में ये वाली जो फाउंडेशन है इसको बनाया गया था, लेकिन इसका 1995 में नेम चेंज करके WTO कर दिया गया था। ओके, इंडिया इसका फाउंडिंग मेंबर है, मेंबर है सॉरी, इंडिया क्या है, इसका फाउंडिंग मेंबर है। और इसमें क्या है, इसमें जो भी ट्रेड होता है उसके लिए कुछ रूल्स बनाए जाते हैं, उन रूल के बेस पे ही ट्रेड कर सकते हैं। मीन्स इसमें क्या है, जैसे कि इंपोर्ट एक्सपोर्ट ड्यूटीज, या फिर आप जो भी ट्रेड दूसरी कंट्रीज के साथ कर रहे हो उसमें आप ऐसा नहीं है कि कोई भी थिंग है वो टेन रुपीज़ की है उसको हंड्रेड में जाकर बेच रहे हो, नहीं, उसके लिए भी कुछ क्या है, उसके लिए भी कुछ टैरिफ लगाए जाते हैं। ओके, इंडिया इसका फाउंडिंग मेंबर है किसका, गेट का। 1948 में इसको फाइंड आउट किया गया था, फाउंडेशन को बनाया गया था, 1995 में इसका नेम चेंज कर दिया गया था। ओके, इसमें रूल बेस्ड ट्रेड पे मेनली जोर दिया जाता है। अब कुछ ऐसी हैं, ये सिर्फ क्या है, ये सिर्फ स्टडी के लिए है बेटा, ये कुछ एस्पेक्ट्स हैं जैसे ब्लॉक्स और ऑर्गेनाइजेशन है, रीजनल्स। इसमें क्या है, इसमें सिर्फ वो इनको याद करना है आपको। फर्स्ट क्या है, ASEAN. ASEAN क्या है, अगस्त 1967 में लाइट में आई थी, ये बनाया गया था। और इसकी फुल फॉर्म की बात करें तो association of South East Asian Nations. Okay, South East Asian Nations की एक एसोसिएशन है, उसको ASEAN नेम से बोलते हैं। इसका हेडक्वार्टर जकार्ता में है। ओके, जकार्ता कहाँ है, इंडोनेशिया में। क्लियर। अब बात आती है CIS। CIS की फुल फॉर्म है Commonwealth of Independent Nations. Okay, इसका हेडक्वार्टर मिनास्क में है। कहाँ है, मिनास्क में। अब थर्ड आती है EV, EV European, sorry EU, European Union. Okay, इसको बोलते हैं यूरोपियन यूनियन। ये 1992 में इसको फाइंड आउट किया गया था। इसका हेडक्वार्टर ब्रसेल्स बेल्जियम में है। ओके, अब बात आती है LAIA, Latin American Integration Association. इसको 1960 में बनाया गया था। इसका हार्ड जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ है, मोंटेवीडियो उरुग्वे। मोंटेवीडियो उरुग्वे में इसका हेडक्वार्टर है। उसके बाद नेक्स्ट आती है NAFTA, North American Free Trade Association. 1994 में बनाया गया था और ये थ्री कंट्रीज ने मिलकर बनाया था, यूएसए, कनाडा एंड मैक्सिको। ये थ्री कंट्रीज इसके फाउंडिंग है, मीन्स थ्री कंट्रीज ने मिलकर इसको बनाया हुआ है। OPEC, OPEC means Organisation of Petroleum Exporting Countries, mean जो, जो भी पेट्रोलियम को एक्सपोर्ट करते हैं उन, उन्होंने एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई थी। इनका है, इसको 1949 में बनाया गया था। 1949 में बनाया गया था। इसका हेडक्वार्टर वियना ऑस्ट्रिया में है। क्लियर। अब नेक्स्ट आती है बेटा SAFTA. SAFTA को जनवरी 2006 में बनाया गया था। फुल फॉर्म है South Asian Free Trade Association या एग्रीमेंट। ओके, एग्रीमेंट होता समझौता। इसके लिए सेवन कंट्रीज थे, जिसमें कौन कौन से, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, इंडिया, श्रीलंका, पाक एंड मालदीव्स। इनको देखकर कुछ याद आया बेटा, ये सभी क्या हैं, इंडिया के नेबरिंग कंट्रीज है, मीन्स जिनकी जो बाउंड्रीज हैं इंडिया से टच होती हैं। इसमें किसी को भी देख सकते हैं, सभी कंट्रीज की बाउंड्रीज इंडिया से टच होती हैं। इन्होंने एक एग्रीमेंट किया था South Asian free trade, mean जो साउथ एशिया में ट्रेड होता है free trade के लिए एक एग्रीमेंट किया था। अभी हमने पढ़ा था ना बेटा free trade, free trade means क्या है, जो टैक्सी जो टैरिफ लगाए जाएंगे वो क्या होंगे, ना के बराबर होंगे, बहुत कम होंगे। तो इसी तरह क्या है, इंडिया ने क्या किया, अपने नेबरिंग कंट्रीज के साथ एक एग्रीमेंट किया था कि हाँ हम तुम्हारे साथ जो भी ट्रेड, देखो बेटा इसमें चाइना नहीं है, आप इस चीज़ का ध्यान रखना, चाइना नहीं है, बाकी ये सारी कंट्रीज हैं। इसमें क्या है, इन्होंने एक एग्रीमेंट किया था कि हम आपस में क्या करेंगे, free trade मीन्स क्या है, टैक्सीज ना के बराबर एक दूसरे के साथ करेंगे। और ये किस लिए किया गया था, ये किया गया था जो कंट्रीज हैं ये क्या है, सारे डेवलपिंग कंट्रीज हैं बेटा, ये सारे के सारे जो मीन्स जो डेवलप हो रहे हैं। तो इन्होंने क्या था, अपने डेवलपमेंट प्रोसेस को इंक्रीज करने के लिए ये समझौता किया गया था ताकि इनको ज़्यादा से ज़्यादा पैसा टैक्सीज वगैरह में वसूल ना करना पड़े और क्या है ये free trade कर सकें ईजिली एक दूसरे के कंट्रीज के साथ। Is that clear? इस सेवन रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है, मीन्स ये क्या है, वो ऑर्गेनाइजेशन जो कंट्रीज ने अपनी आसपास की कंट्रीज के साथ बना रखी हैं। ओके, तो आज हम यहीं तक करने वाले हैं बेटा, कल हम इसी चैप्टर का नेक्स्ट पार्ट करेंगे। Okay students, thank you, have a nice day.